हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel विद्या महासागर पे। आज हम current affairs of May part three के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले हमारे पार्ट वन और पार्ट टू आया हुआ है, जिसमें हमने बहुत सारे इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS के बारे में डिस्कस किया है। तो जिसने अभी तक वो नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके देखिए और हमारे चैनल को SUBSCRIBE भी जरूर कर लीजिए ऐसे ही इंफॉर्मेशनल वीडियोस के साथ। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ एक प्यारे से मोटिवेशन के साथ। तो आज का हमारा मोटिवेशन है, लक्ष्य एक होता है और रास्ते अनेक। अब कभी रास्ता बंद हो जाए तो रास्ता बदलो, लक्ष्य नहीं। यानी कि अगर आप किसी चीज़ के लिए मेहनत कर रहे हैं तो बहुत बार आपके लक्ष्य के में, लक्ष्य के बीच में ऐसी चीज़ें आ सकती हैं जो आपको आपके लक्ष्य से भटकाएँगी, लेकिन आपको अपना लक्ष्य से भटक, भटकना नहीं है, बल्कि अपने लक्ष्य की तरफ जाने वाले रास्ते को बदलना है। तो ठीक है दोस्तों, इसी प्यारे से मोटिवेशन के साथ हम बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। हमारा पहला क्वेश्चन है, recently shotgun world cup 2021 is being held in which country? अभी हाल फिलहाल में शॉटगन वर्ल्ड कप 2021 हो रखा है, तो ये किस देश में हुआ है? तो आपके ऑप्शन है इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और इटली। और इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर है इटली। यानी कि जो इस बार का शॉटगन वर्ल्ड कप हुआ है वो इटली में हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो और ये 7 मई से लेकर 17 मई 2021 के बीच में हुआ था। ठीक है, और कहाँ हुआ था? लोनाटो डेल गार्डा में हुआ था। ठीक है, ये इटली के। और इटली की कैपिटल क्या है? रोम है। इटली की करेंसी क्या है? यूरो है। और जो ये पूरी मेडल स्टैंडिंग्स है, मेडल स्टैंडिंग्स यानी कि किस देश ने कितने मेडल जीते, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इंडिया ने 6 गोल्ड, 4 सिल्वर और 4 ब्रॉन्ज मेडल के साथ 14 टोटल मेडल जीते हैं। और इंडिया फर्स्ट पे रहा है, सेकंड पे यूएसए रहा है, फिर डेनमार्क, फिर ठीक है, इस तरीके से आप इन सभी कंट्रीज को देख सकते हैं। और यहाँ पर ईरान का मैप लगा, ईरान सॉरी इटली का मैप लगा हुआ है। ठीक है, और यहाँ के जो कैपिटल है वो है सर्जियो माटारेला, यहाँ के प्रेसिडेंट है। हमारा अगला क्वेश्चन है, which major city in India has ranked first on health infra parameters? आपके ऑप्शन है पुणे, मुंबई, न्यू दिल्ली और बेंगलोर। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है कि अभी हाल, हाल ही में इंडिया में एक सर्वे हुआ जिसमें से जो टॉप इंडिया की जो टॉप 8 या 10 मेजर सिटीज हैं उन पे रिसर्च की गई कि किस सिटी में सबसे अच्छा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो उसमें जो टॉप आया है वो कौन आया है? आपके ऑप्शन ये है और इसका सही आंसर है, और इसका सही आंसर है पुणे। और यहाँ पर देख सकते हैं Pune ranks first, Delhi NCR at bottom among top 8 cities on health infra report. ठीक है, यानी कि जो टॉप 8 सिटीज हैं, टॉप मेजर 8 सिटीज हैं इंडिया की, उसमें पुणे ने टॉप रैंक हासिल करी है और दिल्ली एनसीआर ने, यानी कि जो इंडिया की कैपिटल है उसने सबसे लास्ट उसको पोजीशन मिली हुई है। और आपके जो टोटल कंट्री सिटीज थे जिसके बीच में ये हुआ था वो था अहमदाबाद, बेंगलुरु और चेन्नई, दिल्ली एनसीआर, हैदराबाद, कोलकाता, मुंबई इन और पुणे। इन 8 सिटीज के बीच में ये सर्वे हुआ था और फर्स्ट कौन आया पुणे और लास्ट कौन आया न्यू दिल्ली। आप यहाँ पर देख सकते हैं। और आप इस टेबल में देख सकते हैं कि जो सर्वे हुआ है वो किस तरीके से हुआ है और सर्वे में किस किन किन चीज़ों को देखा गया है और किन किन चीज़ों को देखा गया है। नंबर ऑफ हॉस्पिटल्स Hospital beds per thousand population कितने हॉस्पिटल बेड हैं थाउज़ेंड हज़ार लोगों के लिए। एयर क्वालिटी कैसी है वहाँ की वाटर क्वालिटी एंड अवेलेबिलिटी वहाँ की जो पानी की, पानी का जो क्वालिटी है उसको सुविधा है, वो कैसी है सैनिटाइ सैनिटेशन और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट किस तरीके का है ईज ऑफ़ लिविंग इंडेक्स क्या है और म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स क्या है, वहाँ की जो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन है उसका क्या परफॉर्मेंस है सस्टेनेबल इनिशिएटिव्स है, इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये हेल्थ पैरामीटर जो सर्वे किया गया था और इसमें फ़र्स्ट आया हमारा पुणे। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ़। यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है UN has reported global economic growth to how much percent in 2021 आपके ऑप्शन है 5.2 परसेंट, फाइव पॉइंट फोर परसेंट, five point six percent, five point eight percent और इसका सही आंसर क्या होगा? यूएन यानी कि यूनाइटेड नेशन ने कंसिडर करिए कि 2021 की पूरे वर्ल्ड की जो इकोनॉमिक ग्रोथ होगी वो कितनी होगी और इसके आंसर आपको पता करना है, हम बताएँगे, अभी आप गेस कीजिए। तब तक के लिए जो हेडक्वार्टर है यूएन के वो न्यूयॉर्क पे है न्यूयॉर्क यानी कि United States of America USA में है, ठीक है। और इसको 24 अक्टूबर 1945 को स्टेब्लिश किया गया था, ये याद रख लीजिएगा, ठीक है। और इसकी जो सब्सिडरीज हैं वो है W H O World Health Organization, ठीक। और इसका और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, और इसका सही आंसर है 5.4 परसेंट, यानी कि जो ग्लोबल इकोनॉमिक ग्रोथ होगी 2021 में पूरे वर्ल्ड की वो है 5.4 परसेंट, ये यूएन ने डिक्लेयर किया हुआ है, ठीक है दोस्तों। हमारा आज का अगला क्वेश्चन है कि fifteen May is celebrated as what every year, यानी कि 15 मई को हम हर साल क्या मनाते हैं? World tuna day, international day of families, international nurses day और नेशनल टेक्नोलॉजी डे। और इसका करेक्ट आंसर क्या होगा सोचिए जरा। और इसका सही आंसर है, और इसका सही आंसर है इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिली, यानी कि परिवार दिवस मनाया जाता है 15 मई को हर साल, ठीक है दोस्तों। और इस साल की जो थीम है वो है families and new technologies according to the UN, यानी कि जो हैप्पी इंटरनेशनल डे है 2021 का, इसका जो थीम है वो है फैमिलीज एंड न्यू टेक्नोलॉजीज, ठीक है दोस्तों। अब हमारा अगला क्वेश्चन है गूगल क्लाउड, यानी कि गूगल क्लाउड है signed an agreement with which company for Starlink internet connectivity, यानी कि गूगल क्लाउड, गूगल अब क्लाउड क्या होता है? गूगल क्लाउड वो होता है जिसमें आप अपने बहुत सारे बैकअप जो हम स्टोर स्टोर करते हैं उसको हम गूगल क्लाउड क्लाउड कहते हैं उसे। वैसे अब गूगल क्लाउड होता है हर फोन के हर अलग अलग क्लाउड होते हैं, जैसे एम आई का एम आई क्लाउड होता है, सैमसंग का सैमसंग क्लाउड, इस तरीके से होते हैं। तो गूगल क्लाउड ने अपनी जो कनेक्टिविटी है ना उसको बढ़ाने के लिए किस मतलब किस कंपनी के स्टारलिंक इंटरनेट कनेक्टिविटी के साथ एग्रीमेंट साइन किया है? और आपके ऑप्शन है फेसबुक, इसरो, नासा, स्पेस एक्स। तो उसका सही आंसर होगा आपका क्या होगा? स्पेस एक्स, यानी कि इसका सही आंसर है स्पेस एक्स, ठीक है दोस्तों। स्पेस एक्स के साथ गूगल क्लाउड ने अपना एग्रीमेंट साइन किया है ताकि वो।
ताकि वो अपनी कनेक्टिविटी को बढ़ा सकें, ठीक है? और जो गूगल क्लाउड है, इसकी जो फाउंडेशन हुआ था अप्रैल सेवन टू थाउज़ेंड एट को हुआ था, और इसका जो रिटर्न है, इसकी जो लैंग्वेज है वो Java C plus plus Python Go Ruby इसकी लैंग्वेज है, ठीक है? और जो स्टारलिंक है, आपको पता है स्टारलिंक स्पेस एक्स की कंपनी है, यानी कि स्पेस एक्स के जो फाउंडर है वो कौन है? एलोन मस्क सभी को पता है एलोन मस्क है और जो इसका स्टार्ट हुआ था स्टारलिंक 2015 में हुआ था और इसका जो लास्ट लॉन्च स्टारलिंक जो सैटेलाइट लॉन्च करता है, जो लास्ट सैटेलाइट लॉन्च करी थी स्टारलिंक ने, वो करी थी 29 अप्रैल 2021 को, ठीक है? तो आप इन सभी चीज़ों को देख सकते हैं और ऑपरेटर कौन है इसका? स्पेस एक्स इसके सीईओ या फिर कौन है? एलोन मस्क अब हमारा अगला क्वेश्चन है which country has launched Yaogan तीस थर्टी सैटेलाइट्स यानी कि किस देश ने याओगन थर्टी सैटेलाइट्स को लॉन्च किया है? आपके ऑप्शन है Japan China, South Korea, Indonesia और इसका सही आंसर होगा, इसका सही आंसर है चाइना। जी हाँ चाइना। चाइना वही देश है जहाँ से कोविड नाइन्टीन आया, किसी आदमी ने चमगादड़ खाया और डकार मार दी और आज हम सभी को भुगतना पड़ रहा है और वो मज़े से सैटेलाइट लॉन्च कर रहा है। ठीक है तो बढ़ते हैं आगे की तरफ़। यह है यहाँ पर चाइना का मैप और चाइना का जो कैपिटल है वो है बीजिंग और यहाँ के जो प्रेसिडेंट है वो शी जिनपिंग है और जो चाइना ने यहाँ पर थ्री याउगन थर्टी सैटेलाइट यानी कि याउगन थर्टी नाम है सैटेलाइट्स का और सिर्फ़ तीन ही सैटेलाइट को लॉन्च किया हुआ है। आप यहाँ पर देख सकते हैं चाइना की जो फर्दर इन्फॉर्मेशन है और ये है और चाइना दुनिया का पहला ऐसा देश बन गया है जिसमें 1.4 बिलियन पॉपुलेशन पार कर चुका है, ठीक है? 1.4 बिलियन पॉपुलेशन पार कर चुका है और चाइना को बूढ़ा होता हुआ देश भी कहते हैं, ठीक है दोस्तों? बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ़। अब यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है who created history by becoming the first Indian fencer to qualify for the Olympic Games यानी कि भारत की पहली महिला फेंसर जिन्होंने ओलंपिक गेम्स के लिए क्वालिफाई कर दिया है, वो कौन है? आपके ऑप्शन है भवानी देवी, बलजीत कौर, गुनबारा शर्मा, सुनीता द्विवेदी। और इसका सही आंसर होगा, इसका सही आंसर है भवानी देवी। यानी कि भवानी देवी ने, भवानी देवी बन चुकी हैं इंडिया की पहली महिला फेंसर जिन्होंने ओलंपिक गेम्स के लिए क्वालिफाई किया है भारत की तरफ़ से। ठीक है? और भवानी देवी की इस स्टोरी को हर तरफ़, हर न्यूज़ आउटलेट जो भी है उसको बढ़ चढ़ के दिखा रहा है, क्योंकि ये बहुत ही गर्व की बात है उनके और भारत के लिए भी, क्योंकि भारत से पहली महिला फेंसर ओलंपिक गेम्स में जाएगी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ़। हमारा अगला क्वेश्चन है कि व्हाट इज़ तौकते और Tauktae which is in news recently Tauktae क्या है जो अभी रिसेंटली न्यूज़ में आया हुआ है, सभी को पता होगा। जो न्यूज़ देखते हैं, इसके ऑप्शन है फॉरेस्ट फायर, सुनामी, साइक्लोन और वोल्केनिक इरप्शन और इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर है साइक्लोन, ठीक है। तौकते साइक्लोन आया हुआ है अभी इंडिया में और इंडिया के आसपास वाले जो भी कंट्रीज़ हैं और जो साउथर्न जो स्टेट्स हैं ना इंडिया के, उनमें बहुत ज़्यादा तबाही मचा रहा है ये, ठीक है। और अभी जो क्लाइमेटिक चेंज हो रहा है उत्तराखंड में, जो भी रहते होंगे सभी को पता होगा, उत्तराखंड में अचानक से दो दिन से लगातार बारिश हो रही है, तो ये सभी जो है साइक्लोन तौकते की वजह से ही हो रखा है, ठीक है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ या अगली स्लाइड की तरफ। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, अब हमारा अगला क्वेश्चन है 17 May is celebrated every year is यानी कि हर साल सत्रह मई को हम क्या मनाते हैं? आपके ऑप्शन है World Telecommunication Day and Information Society Day International Day of Families International Nurse Day और नेशनल टेक्नोलॉजी डे और आपका सही आंसर है, और इसका सही आंसर है World Telecommunication Day and Information Society Day यानी कि हर साल सत्रह मई को हम टेलीकम्युनिकेशन डे और सोसाइटी डे को मनाते हैं। ठीक है दोस्तों? हमारे पास अगला क्वेश्चन है women's rugby world cup 2022 will be held in which country यानी कि जो वुमेन्स रग्बी वर्ल्ड कप है 2022 का, वो किस देश में होगा? आपका ऑप्शन है Australia, India, New Zealand, China और इसका सही आंसर होगा। इसका सही आंसर है न्यूजीलैंड, यानी कि न्यूजीलैंड होस्ट करेगा वुमेन्स रग्बी वर्ल्ड कप 2022 को, ठीक है? और जो न्यूजीलैंड की जो प्राइम मिनिस्टर है वो अभी है जेसिंडा आर्डेन है और न्यूजीलैंड की कैपिटल है वेलिंगटन और यहाँ की जो ये ओशियाना कॉन्टिनेंट में, ठीक है? और जो न्यूजीलैंड है वो इस साल इस साल यानी कि इस साल होने वाला था, लेकिन कोविड की वजह से ये डिले हो चुका है। 2022 में जो वुमेन्स रग्बी वर्ल्ड कप होगा, उसे न्यूजीलैंड होस्ट करेगा। ठीक है तो क्या दोस्तों? और आप देख सकते हैं रग्बी एक ऐसा स्पोर्ट है जिसमें 15 टीम मेंबर्स होते हैं, यानी कि एक तरफ़ के, एक तरफ़ से 15 लोग एक साथ खेलते हैं। और इसका जो फ़र्स्ट प्लेयर नाइनटीन सेंचुरी इंग्लैंड में सबसे पहले खेला गया था, ठीक है? और जो ट्वेंटी ट्वेंटी रग्बी है, ये न्यूजीलैंड में होगा, आप ये याद रख लेना। और पोस्टपोन हुआ था, ठीक है? आपका अगला क्वेश्चन है which country is the world's first country to ban all synthetic cannabinoid substances अब कैनाबिनॉइड क्या होता है? कुछ लोग इसको देख के पहचान गए होंगे, लेकिन कैनाबिनॉइड होता है भाँग, ठीक है, भाँग। और बहुत सारे लोग जानते होंगे कि भाँग क्या होता है, एक ये नशीला पदार्थ होता है, ठीक है। अब किस देश ने ऐसे सब्सटेंस यानी कि भाँग के पूरे पदार्थों पे जो नशीली चीज़ें होती हैं, उस पर पूरा बैन लगा दिया है। ये कौन है? इसके आपके ऑप्शन है इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, चाइना। और इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर है चाइना, यानी कि चाइना ने सभी सिंथेटिक कैनाबिनॉइड सब्सटेंसेस पे बैन लगा दिया है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि China to be the world's first country to ban all synthetic cannabinoid substance, यानी कि चाइना पूरे दुनिया का सबसे पहला देश बन जाएगा जिसने सिंथेटिक कैनाबिनॉइड पे पूरी तरीके से बैन लगा दिया। और वैसे भी इन्होंने ये second time in the nation soon, और दूसरी दूसरी बार इन्होंने ये बैन लगाया है, ठीक है। क्वेश्चन है हमारा, Ayush Ghar Dwar programme has been started by which state. अब आयुष घर द्वार प्रोग्राम जो है किस स्टेट के द्वारा लॉन्च किया गया है? आपके ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश, आसाम, पंजाब और त्रिपुरा। पहले मैं बता दूं कि आयुष घर द्वार क्या है। जो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष है ना, उसने किस स्टेट के साथ कोलेबोरेशन करी ताकि जो अभी कोविड सिचुएशन चल रही है इससे लोगों को उभारने के लिए, यानी कि बहुत सारे लोग डिप्रेशन में भी जा रहे हैं और बहुत सारे लोगों को नेगेटिव फील हो रहा है, तो उनके अंदर किस तरीके से जो ये नेगेटिविटी है उसको दूर किया जाए, उनके अंदर जो भी ये नेगेटिविटी आ चुकी है कोविड के द्वारा, वो जो भी उनको तकलीफें हो रही है उनको दूर करने के लिए जो प्रोग्राम लाया गया आयुष घर द्वार, ये किस स्टेट के द्वारा लाया गया है? और इसका सही आंसर, इसका सही आंसर है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश ने आयुष मिनिस्ट्री के साथ कोलेब्रेशन करके आयुष घर द्वार एक स्कीम लाई है जिससे वो लोगों की हेल्प करेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं ये हिमाचल प्रदेश, और हिमाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? शिमला, ठीक है, शिमला कैपिटल है हिमाचल प्रदेश की।
यहाँ पर आप अच्छे से देख सकते हैं कि Himachal Pradesh government has launch the Ayush Ghardwar programme to keep the home isolated COVID 19 positive patient healthy by practising yoga. यानी कि आयुष मिनिस्ट्री के साथ इन लोगों ने कोलेबोरेशन किया और उन लोगों को ये योगा ट्रेनिंग देंगे जो कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स हैं और जिनको, जिनका होम आइसोलेशन चल रहा है, ठीक है। M S Narasimhan died at the age of 88। He was a renowned, यानी कि जो एम एस नरसिम्हन है उनकी मृत्यु हो चुकी है अभी 88 ईयर्स पे। वो एक क्या थे? फिजिशियन थे, मैथमेटिशियन थे, एक्टर थे, एथलीट थे। और इसका सही आंसर है नरसिम्हन जी मैथमेटिशियन थे और ये बहुत ही फेमस और महान मैथमेटिशियन थे इंडिया के। और जो इनका जन्म था 7 जून 1932 को हुआ था और इनकी जो मृत्यु हुई 16 मई 2021 को हुई है। ये मैथमेटिक्स के फील्ड से थे और इनके जो एजुकेशन जो क्वालिटीज़ हैं उनके Tata Institute of Fundamental Research, Loyola, Loyola College Chennai, यहाँ इनकी एजुकेशन पूरी हुई थी। और इन्होंने देश विदेश बहुत जगह अपना कंट्रीब्यूशन दिया है बहुत ही बड़े बड़े कामों पे, ठीक है। और इन्होंने इनकी नाम के ऊपर एक थ्योरम भी है, क्या है? नरसिम्हन सिसाद्री थ्योरम, ठीक हो गया। यहाँ पर देख सकते हैं एक और न्यू मीडिया आउटलेट है जिसमें लिखा गया कि famous mathematician professor M S Narasimhan has passed away on May 16 Sunday, known for the Narasimhan Seshadri theorem. The mathematician was the only Indian to receive the King Faisal International Prize in the field of science. ठीक है, इन्हें ये भारत के सिर्फ इकलौते ऐसे इंसान हैं जिन्हें किंग फैजल इंटरनेशनल प्राइज मिला है साइंस के फील्ड में। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के। अगला क्वेश्चन है which state has started Covid Fateh programme, यानी कि अभी ना इंडिया के अंदर यानी कि हमारे देश के अंदर बहुत कोविड जो की सिचुएशन है वो बहुत आउट ऑफ कंट्रोल चल रही है। तो हर स्टेट अपनी पूरी कोशिश कर रहा है कि कोविड की सिचुएशन को कंट्रोल किया जाए। तो उसके लिए वो तरह तरह की स्कीम्स लॉन्च करें, प्रोग्राम लॉन्च करें जिससे वो कोविड पेशेंट्स की मदद कर सके और आम जनता की मदद कर सके। तो अब जो ये जो दूसरा है कोविड फतेह स्कीम, अभी हमने पढ़ा था आयुष घर द्वार, इसे लॉन्च किया था हिमाचल प्रदेश ने। अभी जो कोविड फतेह प्रोग्राम है ये किसे लॉन्च, किसने लॉन्च किया है? आपके ऑप्शन है त्रिपुरा, आसाम, मेघालय, मणिपुर और इसका सही आंसर और इसका सही आंसर है पंजाब, ठीक है। इससे पहले मेरे ख्याल से मैंने, इसके पहले वाली स्लाइड में जो ऑप्शन था सही आंसर था उसका मैंने ऑप्शन रखना भूल गया था, सॉरी माफ कर दीजिएगा, गलती हो गई थी। तो उसका लेकिन जो कोविड फतेह प्रोग्राम है इसका सही आंसर है पंजाब, यानी कि पंजाब ने कोविड फतेह प्रोग्राम को शुरू किया है। Amarinder Singh launches Covid Fateh to tackle pandemic in rural Punjab, यानी कि जो पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह जी ने कोविड फतेह जो स्कीम है इसको लॉन्च किया है, ठीक है दोस्तों। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है which country has developed its most powerful super computer named Simorgh, यानी कि किस देश ने अपना सबसे ताकतवर सबसे पावरफुल सुपर कंप्यूटर सिमोर्ग को डेवलप कर लिया है। आपके ऑप्शन है इंडिया, ईरान, इटली और इराक, और इसका सही आंसर है।
इसका सही आंसर है ईरान, यानी कि ईरान ने सिमोर्ग जो सुपर पावर सुपर कंप्यूटर है उनका, उसको इन्होंने डेवलप कर लिया है और जो ईरान की कैपिटल है वो तेहरान है और ईरान की जो करेंसी है वो ईरानियन रियाल है, ठीक है। और यहाँ के जो प्रेसिडेंट है वो है हसन रूहानी और यहाँ की पॉपुलेशन है 8.29 करोड़ फ्रॉम अकॉर्डिंग टू 2019 ठीक है। और ये यहाँ पर ईरान का फ्लैग और ये ईरान का मैप है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो सिमोर्ग नाम रखा गया है, जो सुपर कंप्यूटर का ये सिमोर्ग नाम रखा गया है एक बर्ड के ऊपर, एक फिनिक्स बर्ड है उसके नाम के ऊपर सिमोर्ग नाम रखा गया है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है the cultural exchange programme between India and Mongolia will continue till, यानी कि जो कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम हो रहा है इंडिया और मंगोलिया के बीच वो कब तक चलेगा? आपके ऑप्शन है 2023, 2024, 2025, 2026। यहाँ पर देख सकते हैं मंगोलिया एक लैंड लॉक्ड कंट्री है between China and Russia. Russia दुनिया का सबसे बड़ा लैंड एरिया के देश है, यानी कि सबसे बड़ा क्षेत्रफल वाला जो देश है वो है रशिया, लार्जेस्ट बाई एरिया, और जो लार्जेस्ट बाई पॉपुलेशन है वो है चाइना, यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। और उन दोनों के बीच में है मंगोलिया, और इसका सही आंसर होगा, और इसका सही आंसर 2023, यानी कि 2023 तक इंडिया और मंगोलिया के बीच में जो कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम है वो चलता रहेगा, ठीक है। और मंगोलिया एक ईस्ट एशिया का कंट्री है, यहाँ की कैपिटल है उलान बट्टर, यहाँ की कैपिटल है, और यहाँ की करेंसी है मंगोलियन टोगरोक, यहाँ की करेंसी है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम है वो सबसे पहले कब शुरू हुआ था? सबसे पहले तब शुरू हुआ था जब न, हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने मंगोलिया विजिट किया था मई 2015 में, तब से जो ये कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम है तब से चल रहा है और अभी भी चल रहा है, ठीक है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है every year 20 May is celebrated as, यानी कि हर साल 20 मई को हम क्या सेलिब्रेट करते हैं? आपके ऑप्शन है world meteorology day, international day of families, international nurses day, national technology day, और इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर है वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे, यानी कि हर साल 20 मई को हम मनाते हैं वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे। अब यहाँ पर आप कंफ्यूज मत करना जाना कि वर्ल्ड मेटीरियोलॉजिकल डे, जिसमें M E T E R O meteoro और मेट्रोलॉजी डे दोनों अलग अलग हैं, ठीक है। अब दोनों में अलग अलग क्या है मैं आपको भी बताता हूँ। अब आपको मैं बता दूं वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे जो हम क्वेश्चन पढ़ रहे हैं ये हर साल 20 मई को मनाया जाता है, जबकि जो वर्ल्ड मीटीरियोलॉजिकल डे है वो हर साल 23 मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। अब जो मेट्रोलॉजी डे है ये है जिसके आगे देखो एम ई टी आर यानी कि मीटर, यानी कि किसी चीज को हम जो नापते हैं उसको जो हम कहते हैं मेट्रो, यानी कि मेजरमेंट्स फॉर ग्लोबल ट्रेड। यहाँ पर देखो मेजरमेंट फॉर ग्लोबल ट्रेड लिखा है, यानी कि मेजरमेंट, किसी भी चीज के जो मेजरमेंट होता है उसके लिए भी एक डे को मनाते हैं जिसे हम कहते हैं वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे, मई 20 को हर साल हम सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है दोस्तों। अभी अब मैं समझता हूँ कि आपको ये कंफ्यूजन जो था वो क्लियर हो चुका होगा।
और याद रख लीजिए दोस्तों 20 मई को ही हर साल वर्ल्ड बी डे भी मनाया जाता है। यानी कि जिस जो हमें शहद देती हैं, जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, मधुमक्खियाँ जो शहद देती हैं हमें, वर्ल्ड बी डे भी हर साल 20 मई को मनाया जाता है। तो ठीक है, ये था आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन। अगर दोस्तों आप हमारी वीडियो में यहाँ तक बने हुए हैं तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ जितना ज़्यादा हो सकता है उतना शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि जब भी हमारी वीडियो अपलोड होगी तो आपके पास सबसे पहले आ जाएगी। ठीक है, और वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लग रही है और शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ। और जैसा कि हम सभी को पता है, अभी कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन सिचुएशन चल रही है इंडिया में, जो बहुत ही गंभीर रूप में चल रही है। ठीक है, तो अभी हम अभी हम सब साथ मिलकर ही इसे हरा सकते हैं, कोरोना को साथ मिलकर हरा सकते हैं। हमें क्या करना है, बस हमें अभी घर में रहना है जब तक सरकार की गाइडलाइन है कि घर पर रहें, स्टे होम स्टे सेफ, तब तक हमें घर पे रहना है। और जब भी हम घर से बाहर जाएंगे किसी भी इमरजेंसी यूज के लिए तो हम मास्क का यूज़ करेंगे और घर आने टाइम सैनिटाइजर से हाथ धोएंगे, यानी सैनिटाइजर यूज करेंगे और घर आके साबुन वाबुन से हाथ धोएंगे, तभी अपने अंदर आइएगा। ठीक है, और अपना ध्यान रखिए, अपने घर वालों का ध्यान रखिए, आसपास साफ सफाई बनाए रखें। आपसे मिलते हैं तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care. आप सभी का देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।